Hello everyone, welcome back to Jazzy's Kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक और मज़ेदार रेसिपी। जैसा कि आप सब जानते हैं गर्मी का सीज़न चल रहा है, तो गर्मी के सीज़न में बहुत सारी ऐसी सब्जियां आती हैं जिसे हम स्टफ्ड करके बनाते हैं। करेले हो गए, Bhindi हो गई, बहुत सी ऐसी सब्जियां होती हैं। तो आज हम बनाएंगे होममेड Stuffed Masala. तो चलिए मेरे साथ मेरी किचन में और मैं बताऊंगी आपको कि ये मसाला हम कैसे बनाएंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं Stuffed Masala, जो कि हम किसी भी सब्ज़ी में लाइक Bhindi, बैंगन, करेले में अगर दो चम्मच भी इसकी डाल दी ना तो हमारी सब्ज़ी के टेस्ट में ना चार चांद लग जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमें चाहिए इसको बनाने के लिए मेथी दाना। मेथी दाना बहुत ही टाइट होता है, तो इसको हम पहले सेपरेट रोस्ट करेंगे, क्योंकि इसे हमें सेपरेटली ही रोस्ट करना है, क्योंकि और सेपरेटली ही इसे पीसना भी है। हमें इसे बाकी मसालों के साथ ना तो रोस्ट करना है ना ही इसे पीसना है। तो चलिए हम इसे रोस्ट करते हैं, जिसके लिए हमने यहाँ पे ले लिया है एक तवा और उसे हमने फ्लेम ऑन कर दिया है। तो इसमें हम डालेंगे, हमने यहाँ पे तीन टेबल स्पून मेथी दाना लिया है और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे धीरे धीरे। तो देखिए हमें इसको ऐसे चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर, हाई फ्लेम बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो ये ऊपर से तो काला काला सा होने लगेगा, रंग बदल देगा, बट ये रोस्ट बिल्कुल भी नहीं होगा ठीक से। तो इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। तब तक हम देखते हैं हमें बाकी spices कौन से चाहिए। तो चलिए हमने यहाँ ले ली है एक डिश और इसमें सबसे पहले हम लेंगे जीरा। तो हमने यहाँ पे ले लिया है एक टेबल स्पून जीरा और अब हमें इसके साथ ही साथ चाहिए यहाँ पे चार टेबल स्पून करीब हमें चाहिए सौंफ, हरी वाली सौंफ जो हम खाने के बाद भी कई बार यूज़ करते हैं मिश्री के साथ मिलाकर, बिल्कुल वही सौंफ हमें यहाँ चाहिए चार टेबल स्पून। तो सौंफ का जो फ्लेवर होता है वो बहुत ही बढ़िया आता है। बस साथ साथ में मेथी दाने को चेक करना मत भूल जाइएगा, उसे हमने रोस्ट करने के लिए रखा है। तो देखिए हमारा मेथी दाना काफ़ी अच्छे से रोस्ट होने लगा है, कलर चेंज करने लगा है। तो अभी इसे हम एक से दो मिनट तक और रोस्ट करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही। तो चलिए हम देखते हैं हमें बाकी spices कौन से लेने हैं। तो अब हमें लेनी है वन टीस्पून, यहाँ पर हमने ली है अजवाइन। जी हाँ, अजवाइन बॉडी के लिए बहुत अच्छी है, हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है, इसलिए हमने यहाँ अजवाइन ली है। इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो हमने यहाँ ली है वन टीस्पून अजवाइन और अब इसके साथ ही साथ हमें यहाँ लेना है ढेर सारा सूखा धनिया। जी हाँ, सूखा खड़ा धनिया जो आता है वो हम यहाँ लेंगे। तकरीबन हाफ कप हमने यहाँ पे धनिया लिया है, जो मेजरिंग कप आते हैं ना, हाफ कप धनिया या फिर एट टेबल स्पून धनिया आप समझ सकते हैं इसको। तो हमने यहाँ पे ले लिया है धनिया। तो चलिए हम देखते हैं हमारे मेथी दाने का क्या हाल है जो हमने रोस्टिंग के लिए रखा था। तो देखिए मेथी दाना हमारा बहुत ही बढ़िया से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसे एक बोल में सेपरेटली शिफ्ट कर लेंगे।
चलिए हमने यहाँ पे ले लिया एक बोल और इसमें हम डालते हैं अपना मेथी दाना जो हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया है। इसे हम थोड़ा सा रूम टेम्परेचर तक आने तक ठंडा करेंगे और फिर हम इसे सेपरेटली ग्राइंड करेंगे। इसे बाकी मसालों के साथ ग्राइंड नहीं करना है। तो चलिए अब जो हमारे बाकी जो मसाले हमने लिए हैं, जो हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं, इनको भी हम सबको रोस्ट कर लेंगे। इनको हम सब एक साथ में ही रोस्ट कर लेंगे। तो इसको हम एक साथ डालेंगे तवे पर और इसको हम अच्छे से रोस्ट करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। फ्लेम को हाई बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वरना आपके मसाले जल सकते हैं। वो ऊपर से तो बिल्कुल जल जाएंगे बट अंदर से वो अपनी फ्रेगरेंस नहीं छोड़ पाएंगे। तो इसलिए लो फ्लेम पर ही इसे हमेशा रोस्ट करें। थोड़ा टाइम लग सकता है बट जो मसालों की फ्रेगरेंस लो फ्लेम पर रोस्ट करने पे आती है ना, वो कभी भी हाई फ्लेम पर नहीं आएगी। हाई फ्लेम पर आपके मसाले जल जाएंगे। तो चलिए हम इसे अच्छे से रोस्ट करते हैं। बस इसे ऐसे ही मिक्स करते हुए आप चलाते जाइए। देखिए हमारे मसाले अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। बस बहुत ही बढ़िया फ्रेगरेंस आ रही है इनकी। बस आप इसको ऐसे ही चलाते हुए अच्छे से रोस्ट कीजिए, जिससे कि ये बिल्कुल भी नीचे ना रहें, क्योंकि जीरा है, सौंफ है, बहुत ही बारीक मसाले होते हैं, तो जो नीचे रह जाते हैं ना, ये हमेशा इनके जलने का डर रहता है। तो इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहिए आप। और ये आप किसी भी सब्ज़ी में यूज़ करेंगे ना, किसी भी Stuffed वेजिटेबल में, उस सब्ज़ी का टेस्ट चार गुना बढ़ जाएगा। इस सीज़न में वैसे भी हम भरवां सब्जियां बनाते हैं ना, टिंडे देखो तो उसे हम भर के बनाएंगे, Bhindi लो तो उसे हम भर के बनाएंगे, करेले तो हम भर के बनाते हैं, परवल, बैंगन, बहुत सारी ऐसी सब्जियां आती हैं जिसको हम स्टफ़ करके बनाते हैं। तो बस इस मसाले के दो चम्मच, बाकी मसालों के साथ भाई अकेले नहीं, बस इस मसाले के दो चम्मच आपकी सब्जी के टेस्ट को ना बहुत बढ़ा देंगे। आप ज़रूर इसे ट्राई करना और फिर मुझे ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी। तो चलिए अब ये काफ़ी मसाले भुन चुके हैं और इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हींग। ये हमने अभी हींग इसमें डाली है और इसके साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे चार से पाँच लाल सूखी खड़ी मिर्च। ठीक है, ये आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, because जब हम मसाले तैयार करेंगे ना स्टफ़ करने के लिए, तब भी हम उसमें मिर्चें डालते हैं, तो चार से पाँच इनफ होंगी। तो बस हमें इसे बस इन गरम मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस एक मिनट तक हम इसे लो फ्लेम पर ऐसे ही इन मसालों के साथ भूनेंगे, जिससे कि जो मिर्च है उसमें अगर थोड़ी सी भी नमी है तो वो गर्माइश से सूख जाए। मिर्च दिक्कत कर सकती है सूखे मसालों में अगर वो गीली है तो। तो बस हमारे मसाले अब अच्छे से भुन चुके हैं, मिर्चें भी हमारी गर्म हो गई हैं, हमने फ्लेम को कर दिया है ऑफ और इस मसाले को हम रूम टेम्परेचर तक आने तक ठंडा करेंगे। बहुत ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है, बट इतना गर्म हम उसको मिक्सी के जार में नहीं पीस सकते हैं। इसे ना हम बिल्कुल पोर्सले ग्राइंड करेंगे, बिल्कुल भी बारीक नहीं करना है। तो चलिए हम इसमें डालते हैं हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट और वो है कलौंजी यानी मंगरोलियन सीड्स। इसको हम एक चम्मच इसमें हमने डाले हैं मंगरोलियन सीड्स। आप चाहें तो इसको मसाला पीसने के बाद भी मिला सकते हैं। तो चलिए हमारी मेथी दाना बिल्कुल ठंडा है, सबसे पहले हम इसे पीस लेंगे, वो भी हम सेपरेटली इसे पीसेंगे क्योंकि ये बहुत हार्ड है, इसलिए हम इसे बाकी मसालों के साथ नहीं पीस सकते हैं, क्योंकि अगर बाकी मसाले इसके साथ डाल दिए ना तो बाकी मसाले बहुत महीन हो जाएंगे। तो चलिए हम सबसे पहले इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो देखिए हमारा मेथी दाना अच्छे से ग्राइंड हो गया है, पिस गया है। अब हम इसमें बाकी मसाले जो थे ना हमारे, वो हम इसके साथ ही इसमें डाल देंगे, क्योंकि हमें इसे बिल्कुल हल्का सा दरदरा पीसना है। तो बस हमें जैसे मिक्सर को चलाते हैं और छोड़ देते हैं, चलाते हैं और छोड़ देते हैं, बस उस हिसाब से आप इसे चलाना है। बिल्कुल भी महीन नहीं करना है, वरना इसका टेस्ट वो नहीं रह जाएगा जो होना चाहिए। बस हमें इसे बहुत ही दरदरा पीसना है। तो चलिए हमने सारे मसाले डाल दिए हैं अपने जार में और इसे हम एक से दो बार पोसले ग्राइंड करते हैं। तो देखिए हमने इसे पोसले ग्राइंड कर लिया है। ये ना महीन है और ना ही ये बहुत खड़ा है जिससे कि कोई भी दाने मतलब खड़े खड़े हैं। तो आप चाहें तो जो मंगरोलियन सीड्स है ना, आप इस टाइम पर भी इसमें डाल सकते हैं, मतलब बिना पीसे हुए। वो इतनी जल्दी पिसते नहीं हैं फ़िलहाल। तो देखिए हमारा मसाला जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब आप इस मसाले को बाकी मसालों के साथ मिलाकर कोई भी स्टफ़ वेजिटेबल बनाएं, इन गर्मियों का मज़ा लें स्टफ्ड वेजिटेबल्स के साथ। और यकीन मानिए स्टफ्ड वेजिटेबल ना खाने में भी बहुत बढ़िया लगती हैं। फिर चाहे बैंगन हो या Bhindi, करेले हो या टिंडे, कुछ भी बनाइए, कुछ भी खाइए, खिलाइए, खाइए और मस्त रहिए। इन सब्जियों को खाने का मज़ा ना गर्मियों में ही आता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं आपको कैसी लगी। तो गाइज़ अगर आपको मेरी रेसिपी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और हाँ, bell icon को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो की notification आपको मिलती रहेगी।